Hello and Welcome to Telly Talkies दोस्तो बिग बॉस के घर के अंदर खेल चुकी है शिवानी शिवानी और पायल ने मिलकर छीन ली है सना से उसकी बाहरवाली की पोजिशन जी हाँ पायल को शक हो गया था और शिवानी को भी शक हो गया था सना सुल्तान पर जब नाम अनाउंस करे गए थे बिग बॉस के द्वारा कि किन तीन लोगों को नहीं मिलेगा नॉमिनेशन करने का अधिकार और ऐसे में दोनों ने मिलकर कर दी बड़ी प्लानिंग क्या हुआ कैसे हुआ पूरी खबर हम आपको हमारी इस रिपोर्ट में बताएंगे लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चानल को सबस्प्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन को आप जरूर दबा दें वेल दोस्तों बिग बॉस के घर के अंदर सना सुल्तान बाहरवाली बनकर बैटी हुई थी और खूब मजे मार रही थी लेकिन अब ऐसे में बिग बॉस ने पलट दिया तकता और इस तकते को पलटा किसने इस तकते को पलटा पायल ने और शिवानी ने असल में हुआ ये कि जब बिग बॉस ने बोला कि पायल अर्मान और चंदर का नहीं करेंगे वोट क्योंकि बाहरवाले ने आपके वोटिंग अधिकार को ले लिया है तो ऐसे में घूमा पायल का दिमाग और उसमें ये गणित बठाने की कोशिश की कि आखिर वो कौन सा शक्स है इस घर का जिसको हम तीन लोग नॉमिनेट कर सकते थे पायल काफी देर तक अकेली बैट कर इस बारे में ब्रूड करती रही यानि सोचती रही और फिर उसका दिमाग चला उसके दिमाग की घंटी वजी और उसने शिवानी को अपने खेमे में लिया उसने शिवानी से कहा कि सुन शिवानी एक काम कर सना सुल्तान जब अकेली बैट जी होगी तो उसका फोन साइड में रखा होगा तू अकसर बेड्रूम में जाकर इदा उदार घूमती रहती है वह सणा सुल्टान अकसर दीपक जी के साथ बैठती है जब वह दीपक जी के साथ बैठी हो तो तू भी जाकर बैठ जाई हो क्योंकि तेरी भी बॉंडिंग चल चली पायल ने पायल अपने साथ जब सना ने अपने फोन को निकाल के अपने गले से रखा दीपक जी के पास बैठी थी उस समय पायल जान मूच कर सना सुल्टान को अपने साथ ले आई और बाहर गुफा वाले एरिया में बैठ गई जिसके बाद यहां पर उसके पीछ फिशे से शिवानी ने फोन खोल कर देखा और शिवानी जान गई कि सना सुल्तान है कोई और नहीं बलकि बाहरवाली और ऐसे में शिवानी ने जाकर बता दिया पायल को और फिर क्या था पायल ने बिग बॉस को बोल दिया कि बिग बॉस हमें पता लग चुका है कि बाहरवा कि बिग बॉस शिवानी और पायल में से ये अधिकार किसको देंगे क्या कहेंगे आप कमेंट्स में आप जरूर लिखें वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें